आज की स्टोरी एक IPS officer की है। IPS एक जॉब नहीं है, IPS proud है भारत देश के लिए। हम सब जानते हैं IPS officer बनने के लिए dedication और फोकस के साथ sacrifice की भी ज़रूरत पड़ती है। ऐसी ही एक डेडिकेटेड और sacrifice वाली स्टोरी आज की वीडियो में है। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका GROWTOGTHER चैनल में। ये कहानी एक गुजराती लड़के की है। लड़का मेंस जी एस थ्री का एग्ज़ाम के लिए जब घर से बाहर निकला तो साढ़े आठ बजे इसका एक्सीडेंट हो गया, जिसमें इसका लिगामेंट इंजरी हो गई। सर से ब्लीडिंग हो रही थी। ये उठा और इसने देखा कि लेफ्ट हैंड मूव नहीं कर रहा, बट राइट हैंड ठीक ठाक है। तीन घंटे एग्ज़ाम हॉल में बैठ सकता है। इस लड़के के पास अब दो ऑप्शन थे सामने, ये खड़ा होकर एग्ज़ाम देने जाए या हॉस्पिटलाइज होकर अपनी किस्मत पे कोसे। बट ये लड़का खड़ा हुआ और एग्ज़ाम जाने का डिसाइड किया। आप किसी भी सक्सेसफुल लोगों की स्टोरी देखेंगे तो कहीं ना कहीं एक ऐसा मोमेंट आता है जहाँ पे इंसान की स्ट्रगल पीक पे होती है और उसको डिसाइड करना पड़ता है कि आगे जाना है या यू टर्न लेना है। सब सक्सेसफुल लोगों ने ये डिसाइड किया था कि उनको अपनी हालत से लड़ते रहना है और आगे बढ़ना है। जब भी आपको लगे कि आपको बहुत परेशानियाँ हैं, जब भी आपको लगे कि आप हर तरफ से परेशानियों से घिर चुके हैं, जब भी आपको लगे कि आपके पास कोई भी ऑप्शन नहीं है, तब आप अपने दिमाग में ये लाइए कि यही एक मोमेंट है जिसमें आपकी तकदीर बदलने वाली है। क्योंकि डायमंड को जितना घिसा जाता है उतनी ही उसकी वैल्यू बढ़ती है। सोना जितना ज़्यादा तपता है उतनी ही उसकी वैल्यू बढ़ती है। अगर आप ज़िंदगी में तपते रहना चाहते हैं, घिसते रहना चाहते हैं, तभी आपकी वैल्यू बढ़ेगी। और यही एटीट्यूड रहना चाहिए। इस लड़के की फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं थी, पापा इलेक्ट्रिशियन थे और मम्मी हाउसवाइफ थी और डायमंड के कारखाने में भी काम कर चुकी थी। उसके बाद शादियों में जाकर रोटी बनाया करती थी। इन सब कंडीशन में ये लड़का पढ़ा, लेकिन जब इस लड़के से पूछा जाता था कि ऐसी कौन सी चीज़ है जिसको ये लाइफ में बदलना चाहता है, तो ये लड़का हमेशा कहता था कि कुछ नहीं, क्योंकि ये सब लाइफ में नहीं हुआ होता तो आज ये लाइफ में यहाँ नहीं होता। ये बात इस लड़के ने एक एग्जाम्पल से समझाया। भारतवर्ष का सपना चंद्रगुप्त और चाणक्य ने देखा। उस भारतवर्ष को बनाने के लिए जब ये संघर्ष जारी था, तब राजा धनानंद की बेटी दुर्धरा से चंद्रगुप्त को प्यार हो जाता है। तब चाणक्य उनको बोलते हैं कि तुम्हें दूर रहना है उससे। तब चंद्रगुप्त बोलते हैं कि आचार्य, सोचता हूँ कि भारत का सम्राट बनने के लिए इतने त्याग, इतने बलिदान ना देने होते तो। तब चाणक्य कहते हैं तो हर कोई भारत का सम्राट होता। यही फंडामेंटल रूल है लाइफ का। अगर आईएएस और IPS बनने के लिए sacrifice नहीं करने पड़ते, त्याग नहीं करना पड़ता, तो हर घर में आईएएस IPS officer मिल जाते। इस लड़के की लाइफ में भी ऐसे ही sacrifice थे। तेईस मार्च को इस लड़के का इंटरव्यू था और बीस फरवरी को हॉस्पिटलाइज होना पड़ा क्योंकि इसको इन्फेक्शन हो गया था। एक मार्च को ठीक होने के बाद इस लड़के ने दिल्ली जाने का सोचा। सेकेंड मार्च को दिल्ली पहुंचा। थर्ड मार्च को अगेन टॉन्सिलाइटिस का अटैक होने की वजह से वापस अहमदाबाद आना पड़ा। अगेन हॉस्पिटलाइज और पंद्रह मार्च को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो गया। सोलह मार्च को अगेन दिल्ली आ गया और तेईस मार्च को इसने यूपीएससी का इंटरव्यू दिया। सो एक मंथ का हॉस्पिटलाइजेशन और उसके बाद इस लड़के के दिमाग में ये था कि जो लोग इसके साथ इंटरव्यू दे रहे हैं वो इससे ज़्यादा प्रिपेयर्ड हैं। तभी इस लड़के ने सोचा कि यही मोमेंट है जो इसकी लाइफ बदल देगा।
ये लड़का इसी एटीट्यूड के साथ इंटरव्यू देने गया और पूरे इंडिया में इसके सेकंड हाईएस्ट मार्क्स थे और Safin Hasan youngest IPS officer बने 2018 बैच के। हम सबको प्राउड है इन पे कि ये ऐसी सिचुएशन में भी मोटिवेटेड रहे। दोस्तों, स्ट्रगल लाइफ का पार्ट है। स्ट्रगल के साथ ऊंचाइयाँ छूने की बात ही कुछ और है। I hope आपको आज की मोटिवेटेड स्टोरी अच्छी लगी होगी। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए और शेयर करिए अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली से, ताकि वो भी इस वीडियो को देख के मोटिवेटेड रहें हर सिचुएशन में। हम GROWTOGTHER लेके आते रहेंगे ऐसी यूनिक वीडियो। जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।